नमस्कार। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस नई प्रस्तुति में मैं आपकी होस्ट पूनम गोलेछा आप सबका तहे दिल से स्वागत करती हूँ। जब हम बड़े हो रहे थे तब हमने ये वाला जो फ्रेज होता है वो बहुत सुना होगा, jack of all trades master of none. आज जिस शख्सियत से हम आपकी पहचान कराने जा रहे हैं उन्होंने इसकी परिभाषा थोड़ी सी बदल दी है। Jack of all trades master of all, सब कुछ करने की चाह रखने वाले Praveen Pranav ji is a bundle of opposites. Corporate में इनका फ्लरिशिंग करियर है, बट हिंदी साहित्य से उतना ही प्यार करते हैं। कॉर्पोरेट ऑफिस में पीपीटी बनाते हैं, IT sector से काफ़ी सालों से जुड़े हैं, सीनियर डायरेक्टर हैं एक IT company में, बट किताबें भी लिखते हैं, कविताएं भी लिखते हैं। आज हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं प्रवीण प्रणव जी से। आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियोज़ में।
धन्यवाद।
जैसे मैं बता रही थी, you are a bundle of opposites. आप एक सीनियर डायरेक्टर हैं माइक्रोसॉफ्ट में, काफ़ी आपका फ्लरिशिंग करियर है, I think 20 साल से ज़्यादा आप IT sector से जुड़े हैं। हिंदी साहित्य, this is a complete shift and opposite. तो इसमें आपकी रुचि कैसे हुई और इस लेवल तक आपकी रुचि कैसे बनी?
आ, सबसे पहले धन्यवाद आपका और आपके सभी श्रोताओं को नमस्कार। साहित्य में रुचि, मुझे लगता है इसके कई कारक होते हैं। एक तो होता है कि आपकी अपनी रुचि है, कुछ आपके संस्कार होते हैं जो आपको यहाँ तक खींच लाते हैं।
जी।
मुझे लगता है मेरी रुचि में आ, मेरे जो पूर्ववर्ती लोग हैं उनका ज़्यादा योगदान रहा है।
जी।
आ, मेरी माँ हिंदी की शिक्षिका थी, तो शायद हिंदी के प्रति जो लगाव रहा हो आ, वो वहाँ से आया।
अच्छा। जी। अच्छा।
घर में बहुत सारी किताबें थी, तो जब मैं पाँचवीं छठी कक्षा में पढ़ रहा था तब घर में आठवीं या नौवीं या दसवीं की किताबें होती थीं और हम उन्हें पढ़ते रहते थे, या घर में और कई पत्रिकाएं आती थीं तो खाली समय में उन्हें पढ़ना शुरू हुआ।
अच्छा। जी।
दादाजी की रुचि म्यूज़िक में थी, वो बहुत अच्छे तबला वादक थे, बांसुरी बजाते थे।
अच्छा। अरे वाह!
आ, तो वो एक जो कॉम्बिनेशन है संगीत और साहित्य का, वो फिर वहाँ से आया।
जी।
आ, मेरे दादाजी की जो माँ थी वो बहुत धार्मिक प्रवृत्ति की थी और मानस में उनकी अगाध रुचि थी, और उनके साथ मानस को सुनते हुए आ, वो फिर मानस के प्रति प्रेम जागा।
जी। अच्छा। ओह! जी।
घर में हमारे कैंपस में मंदिर है जहाँ सुबह शाम आरती होती है, मानस की चौपाइयाँ गाई जाती हैं।
अरे वाह!
तो ये इन सारी वजहों से आप चाहे अनचाहे इन चीज़ों से जुड़ते चले जाते हैं।
ट्रू।
और साहित्य जब तक यहाँ आके या बहुत बाद में यूँ कहें कि साहित्य से जुड़ना हुआ, नहीं तो तब तक वो सब अनायास था, तब तक वो सब ऐसा था जो आप सोच के नहीं कर रहे थे।
जी, वेरी ट्रू।
मैं विज्ञान का विद्यार्थी रहा, दसवीं के बाद मैंने साइंस ली, उसके बाद फिर कंप्यूटर्स में चला गया, फिर मैनेजमेंट में गया, तो वो साहित्य तो कहीं पीछे छूटता चला गया, लेकिन हाँ वो एक back back of the mind जिसे हम कहते हैं कि वो आपके दिमाग में कहीं पे तो रहती है।
अच्छा। जी। जी।
तो वापस जब नौकरी शुरू हुई, जब थोड़ा अस्थायित्व आया, तब लगा कि चलिए वापस जो आपकी रुचि थी जिसे आप बहुत पहले छोड़ आए थे, वापस उस किस्से को वहीं से शुरू किया जाए।
जी।
और ऐसा नहीं था कि इन दिनों कुछ लिखा नहीं जा रहा था, वो लिखा जा रहा था, बहुत बचपन से लिखा जा रहा था।
जी।
आ, मुझे कई बार हंसी आती है आ, जब मैं छठी कक्षा में था या सात छठी या सातवीं में रहा होऊंगा, और चूँकि आप बहुत सारी चीज़ें जब पढ़ रहे होते हैं जो आपकी उम्र से ज़्यादा बड़ी चीज़ें होती हैं, पत्रिकाएँ थीं, उपन्यास थे, बहुत सारी कविताओं की किताबें थीं, तो वो जो शब्दावली है वो आपके अंदर कहीं ना कहीं आ जाती है।
हम्म। जी। जी।
और सातवीं कक्षा में मैंने यूं ही कहीं पे लिखना शुरू किया था कुछ कविताएं, जैसे सुनता हूँ रातों को जब मैं अपने घड़ी की आवाज़, सोचता हूँ क्यों है आज ये इतना उदास, क्या ले रहा ये भी किसी से पाके बेवफाई, अपनी ज़िंदगी के चंद आखिरी सांस।
अच्छा। अरे वाह!
और, और तब बहुत डांट लगी थी कि भाई ये क्या है, like over the age poetry.
वाओ! <laughs> हाँ।
But हाँ, उसके बाद फिर वो लिखने का सिलसिला यूं ही चलता रहा। कभी कुछ जी में आया लिख दिया, uh, कभी कुछ दोस्तों के लिए लिखा, कभी किसी के बर्थडे के लिए कुछ लिख दिया, लेकिन वो एक सिस्टमेटिक तरीका जो होता है, एक तयशुदा तरीका जो है, वो बहुत बाद में आया।
जी। अरे वाह! <laughs> जी।
वो वो जॉब में आने के बाद जब एक स्थायित्व आई तब उसे डिस्कवर करना शुरू किया।
अच्छा। जी।
तो ये ये शुरुआत थी।
ट्रू। आपने एक बहुत अच्छी बात बताई, जैसे आपके बचपन से ये शुरुआत हुई, आपको घर में ऐसा माहौल मिला। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि इन सारी चीज़ों को हम बचपन से ही, जहाँ जो बातें अपने सबकॉन्शियस माइंड में रह जाती हैं, एक जैसे आप बोल रहे हो फॉर्मल ट्रेनिंग ना होकर बचपन से ही ये आपकी जीवन जीने की एक जो शैली थी, एक तरीका था, वो आपके डीएनए में बस गया एंड ये चीज़ आपकी लाइफ लॉन्ग आप कैरी करके आज यहाँ तक पहुँचे हैं।
हम्म।
ये एक बहुत ही आपकी लाइफ से एक बहुत खूबसूरत एक एग्जाम्पल मिला है जो आज हमारी ऑडियंस सुन रही है। I am sure हम ऐसा एक माहौल अपने बच्चों के लिए, हमारे जो यंग जनरेशन है उनके लिए ऐसा माहौल क्रिएट करना चाहिए। अभी मोदी जी ने भी बताया था परीक्षा पे चर्चा जो हुई थी कि घर में हमें एक ऐसा स्पेस क्रिएट करना चाहिए जो गैजेट फ्री हो, जहाँ पर आप बैठकर बातें कर सकते हैं, डिस्कशन कर सकते हैं।
जी जी। हाँ।
ये चीज़ शायद आपने बचपन में देखी है जो यहाँ तक आपको ले आई। अगेन आपने एक चीज़ ये भी बताई कि जो तयशुदा तरीका था, जो एक फॉर्मल स्ट्रक्चर था जिसमें आपने लिखना शुरू किया, ये आपकी नौकरी के बाद शुरू हुआ। मतलब नौकरी में जो एक अ, फटीग आ जाता है, एक जो रूटीन, एक डिसिप्लिन जो आ जाता है, उसमें कहीं ना कहीं आप अपने आप से जुड़ने की जो कोशिश करते हैं, जो पैशन, जो आपकी हॉबी है, उसे जब ढूँढने की कोशिश करते हैं, I think वो वो आप में इतनी हिम्मत थी कि आप अपने रूट्स वापस जा सके, आपने उस पैशन को फिर से जगाया और लिखना शुरू किया। आपकी दो किताबें छपी हैं, खलिश और चुप रहूँ या बोल दूँ।
ये
तो इसके बारे में बताइए कि किताबों का ये जो सिलसिला था, ये जो संग्रह था, ये किस तरह से आपने लिखा और कहाँ, मतलब आपकी इस इस जर्नी की शुरुआत कैसे हुई?
एक तो लेखन के सिलसिले में मुझे हमेशा लगता है कि जब आप पढ़ते हैं करत करत अभ्यास ते जरमती होत सुजान, तो वो अपनी जगह अच्छी बात है, लेकिन उसके लिए जो आपने कहा कि रूट्स जो हैं वो होते रहने चाहिए आपके, अगर रूट्स नहीं हैं तो फिर बहुत अभ्यास के बाद भी शायद आप वहाँ नहीं पहुँच सकते जहाँ पहुँचना चाहते हैं।
जड़मती होत सुजान। जी। बिल्कुल।
यदि आपने ड्राइंग रूम में फ्लास्क में एक फ्लावर पानी में सिर्फ रखा है जिसकी जड़ें नहीं हैं, तो आप चाहे कितनी भी शिद्दत से उसमें पानी डालते रहें, आ, उसकी उम्र नहीं हो सकती।
जी। ट्रू।
आ, तो पहली चीज़ तो ये आवश्यक है कि आ, आपके रूट्स हों।
जी।
मुझे याद आता है मार्कस बर्गिंगम ने किताब लिखी थी प्ले विथ your strengths, राइट, जहाँ पे उन्होंने कहा था कि जो आपका मजबूत पक्ष है उस पक्ष पे फिर आप करत करत अभ्यास ते जरमती होत सुजान करिए।
अच्छा।
जो आपका वीक पक्ष है अगर उस पर आप चाहे कितना भी प्रयास कर लें तो प्रयास करके आप एवरेज हो सकते हैं, आप एबव एवरेज नहीं हो सकते, आप बेस्ट नहीं हो सकते।
जी।
तो समय बर्बाद क्यों करना?
वाओ, that's
Identify your strength and play with your strength, right. तो वो एक बैक ऑफ द माइंड था कि हाँ शायद कुछ लिख सकते हैं, कुछ अच्छा कह सकते हैं, uh, लेकिन जैसा मैंने कहा कि उसकी कोई एक प्रोसेस नहीं थी, कोई एक डायरेक्शन नहीं था।
जी। जी।
जब मैं हैदराबाद आया आज से सत्रह साल पहले 2007 में, तो यूं ही लिखा करते थे दफ्तर में, कभी कुछ लिख दिया, कभी कोई इवेंट हुआ वहाँ पे कुछ कविताएं पढ़ी।
जी। अच्छा।
और हमारे एक मित्र थे नीरज, तो उन्होंने मुझे कहा कि हैदराबाद में एक साहित्यिक संस्था है कादम्बनी क्लब, तो वहाँ सब लोग मिलते हैं महीने में एक बार और आप वहाँ चलिए।
अच्छा। जी। ओके।
तो मैं तब तक बहुत डरा हुआ था क्योंकि मैं इससे पहले कभी ऐसे आयोजनों में नहीं गया था और आ, तो मैं खैर वहाँ पहुँचा और वहाँ मुझे अच्छी बात ये लगी कि वो एक आ, बहुत साहित्यिक वातावरण ना लग के एक बहुत पारिवारिक, बहुत आत्मीय वातावरण वहाँ लगा, जहाँ लोग आपस में प्रेम से मिल रहे थे, एक दूसरे की रचनाएं सुन रहे थे, उन्हें फीडबैक दे रहे थे।
जी। अरे वाह! जी। अच्छा।
वो एक वर्कशॉप की तरह था जहाँ पे आपको कोई क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहा था, लोग आपको मोटिवेट कर रहे थे, लोग आपको प्रमोट कर रहे थे।
जी।
तो मुझे लगा कि ठीक है, यहाँ रचनाएं पढ़ी जा सकती हैं।
जी। <laughs> यहाँ मुझे कोई जज नहीं करेगा।
आ, हाँ, डॉक्टर अहिल्या मिश्रा उसकी अध्यक्षा हैं और उन्होंने बहुत स्नेह दिया।
<laughs> जी।
आ, तो हैदराबाद में मेरी जो साहित्यिक यात्रा है उसकी शुरुआत वहाँ से हुई।
अच्छा।
और उस यात्रा के थ्रू फिर धीरे धीरे मुझे प्रोफेसर ऋषभदेव शर्मा मिल गए।
अच्छा।
और वहाँ से आ, जो ये एक यात्रा शुरू हुई है आ, वो आज मैं जो कुछ भी पहुँच सका हूँ वो इन लोगों की वजह से पहुँच चुका हूँ।
जी। वेरी नाइस।
वरना मैं नहीं लिख रहा था, मैं आज भी नहीं मानता कि मैं कुछ अच्छा लिख रहा हूँ या कुछ कर रहा हूँ, बट कई बार आपको होता है कि आपके जीवन में कुछ ऐसे लोग होने चाहिए जो आप पर आपसे ज़्यादा यकीन रखते हों, क्योंकि अगर आप सिर्फ खुद पे यकीन रखते हैं वो अच्छी बात है, खुद पे यकीन रख के आप रिस्क जोन में नहीं जा सकते, आप सेफ जोन में जा सकते हैं।
ट्रू। जी। जी।
आप हमेशा वही करेंगे जो आपको पता है कि ये तो ठीक है, ये मुझसे हो सकता है, तो आप उतना ही करेंगे। कोई और जब आप पर आप पे यकीन रखता है और वो आपको कहता है कि नहीं ये हो सकता है और आप ये कर सकते हैं,
जी। बहुत हिम्मत आ जाती है।
हाँ, जामवान खुद समुद्र कूदने नहीं गए थे, <laughs> उन्होंने कहा कि भाई पवन तनय बल पवन समाना, और हनुमान जी को कहते हैं कि काचुप साधि रहो बलवाना, कौन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं हो ही तात तुम पाई। तो कई बार आपके जीवन में ये मोटिवेशन देने वाले लोग चाहिए होते हैं।
Very true.
और फिर वो कविता लिखनी हो या फिर उसके बाद जो गद्य है, मुझे लगता है कि इन सारी चीज़ों का श्रेय प्रोफेसर ऋषभदेव शर्मा, अहिल्या मिश्रा ऐसे लोगों को है जिन्होंने हैदराबाद में मेरी उंगली थामे रखी, वरना वो जो एक बेल होती है जिसके चारों तरफ आप एक सहारा लगाते हैं और जिसके थ्रू वो फिर आगे बढ़ती है।
जी। How sweet. जी।
तो मेरी यात्रा कुछ ऐसी ही रही है, उसमें मेरा क्रेडिट कम, इन लोगों का ज़्यादा है।
फैंटास्टिक। <laughs> नहीं, वो बोलते हैं ना कि लाइक पोल्स, जैसे आप में आप में उन्होंने कुछ देखा होगा ज़रूर, तभी उन्हें भी ये लगता है कि आप इन्वेस्टेबल हैं, अगर इस भाषा में बात की जाए।
हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल,
<laughs> तो तभी उन्होंने आप में कुछ टैलेंट ज़रूर देखा होगा, आपकी लेखन से शायद वो भी जुड़ना चाहे होंगे, तभी तो इसमें थोड़ा बहुत श्रेय हम आपको भी देना चाहते हैं।
<laughs>
आ, आपकी स्टाइल ऑफ राइटिंग क्या है? मतलब जैसे हम देखते हैं कि हास्य लिखते हैं, आपने अभी जो कविता सुनाई वो काफ़ी डीप है, तो आपका जैसे काफ़ी जो लेखक होते हैं, काफ़ी जो कवि होते हैं, वो नेचर से इंस्पायर होते हैं, रोमांटिक लिखते हैं, प्यार की प्यार भरी कविताएं लिखते हैं।
हाँ।
What is your style of writing? मतलब आप किस टॉपिक से, किस सब्जेक्ट से या किस लाइन ऑफ थॉट से आप ज़्यादा कनेक्ट कर सकते हैं?
आ, मुझे लगता है इसमें भी एक फेजेज आते हैं। आप जैसे जैसे परिपक्व होते हैं आपकी विचारधारा में बदलाव आता जाता है। वो बहुत चेंज नहीं होता, बिल्कुल ड्रास्टिक डिविएशन नहीं होता, आ, लेकिन आपके सोचने का जो तरीका है, आ, जो आप एक्सप्रेस करने का तरीका है, आप आपकी जो शब्दावली है वो बदलती रहती है।
जी। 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 करेक्ट।
तो अगर आज मैं देखूं कि मैं पहले जो लिख रहा था या जो मैंने अपनी पहली संग्रह खलिश में लिखा था, तो खलिश में भी विषयों की विविधता है, उसमें भी बहुत सारे विषय हैं, उसमें हास्य है, उसमें व्यंग्य है, उसमें सटायर है, उसमें पॉलिटिकल सटायर्स हैं, लेकिन उनमें प्रेम कविताएं बहुत हैं।
जी। अच्छा। अरे वाह! जी। अच्छा।
उसकी अधिकता है, उसमें दर्द है। संग्रह का नाम ही खलिश था, खलिश का अर्थ ही पेन है, दर्द है, तो स्वाभाविक था कि उसमें कुछ वैसी कविताएं थीं।
जी। <laughs> जी।
लेकिन जब वहाँ से मैं आगे बढ़ा और फिर दूसरी संग्रह तक आते आते मुझे लगता है कि वो धीरे धीरे वो जो प्रेम, वो दर्द है, वो उसने थोड़ी सी बैक सीट ली।
अच्छा।
और फिर कॉरपोरेट में जिसे आप कहते हैं कि looking at the bigger picture, तो आप आपका जो कैनवस है वो बड़ा होता जाता है।
अच्छा। जी।
आप फिर वो खुद की बजाय आप दुनिया की सोचने लगते हैं। फिर दुनिया की जो तमाम समस्याएं हैं आपकी नज़र उन पर जाती है और फिर आपको लगता है कि आ, वो जो एक गाना था पहले, आ, दुनिया में कितना गम है मेरा गम कितना कम है, तो फिर आपको लगता है कि ठीक है, मैं जो अपने लिए रो रहा था वो शायद बहुत कम है।
ट्रू, ट्रू।
और तो वो शिफ्ट जो है वो रचनाओं में भी दिखता है, वो किसी भी रचनाकार की रचनाओं में दिखता है कि उम्र के जो पड़ाव आते हैं।
जी। जी, जी।
आप
एंड फिर आप ऐसे भी अ, लोगों से जुड़े रहे हैं जहाँ पे जब आप दूसरों की बातें सुनते हैं, दूसरों की कविताएं सुनते हैं, आपका पर्सपेक्टिव चेंज हो जाता है। आपका जो होराइजन है, आपका जो अ, जैसे आप बोल रहे हो ना, देखने का नज़रिया भी काफ़ी बड़ा हो जाता है। सो आई थिंक ओवरऑल एक एक्सपीरियंस आपकी कविताओं को, आपकी कहानियों को, आपकी किताबों को शेप देने लगता है। तो अ, ऐसी कोई कविता, ऐसी कोई अ, चार पंक्तियाँ जो आपके दिल के बहुत करीब हो, <laughs> आप अ, हमारी ऑडियंस को आज सुनाना चाहेंगे प्लीज़?
आ, नहीं, एक तो आपने बहुत अच्छी बात कही है कि आप जब तक पढ़ेंगे नहीं, आप आपका कैनवस विस्तृत नहीं होगा।
ट्रू।
आपकी अपनी जो शब्दावली है, आपका अपना जो वे ऑफ एक्सप्रेशन है, वो फिर उतना ही रहेगा।
जी।
आप उसमें अलग अलग शब्द भर सकते हैं, आप उसमें अलग अलग रंग भर सकते हैं, लेकिन एंड रिजल्ट कोई बहुत अलग नहीं हो सकता है।
जी, जी। जी।
तो बहुत आवश्यक है कि हम इन्वेस्ट करें, हम हाँ, ऑब्वियसली,
और ऑडियंस पकड़ लेती है इस बात को, जो रीडर्स हैं वो पकड़ लेते हैं, उन्हें ये समझ आ जाता है कि आप जो लिख रहे हो वो कहीं ना कहीं जलेबी की तरह घूम घूम कर बात वहीं आ रही है।
हाँ, आप वो कई बार <laughs> वो एक मीम्स मैं बार बार देखता हूँ कि जिसमें वो है कि आखिर कहना क्या चाहते हो, तो वो फिर घूम फिर के लोगों को लग जाता है कि आप कोई नई बात नहीं कह रहे हैं, आप आप वही, और नई बात एक्चुअली नहीं होती है।
तो <laughs> जी। हाँ, ट्रू। <laughs> जी।
आप यूँ देखें साहित्य में बहुत कम चीज़ें आप, या लगभग नामुमकिन है कुछ ऐसा कह पाना जो पहले किसी ने नहीं कही।
अच्छा।
लगभग जितने विषय हैं सब पर लिखा जा चुका है, तो आप ऐसा कुछ बहुत आ, करिश्मा नहीं करने जा रहे हैं।
अच्छा।
तो वो जो करिश्मा है वो आपके कहने के स्टाइल में है।
अच्छा।
आप चीज़ों को किस तरीके से देखते हैं, उनको किस तरीके से एक्सप्रेस करते हैं, नयापन वही है, नयापन विषय में नहीं है, नयापन आपके कहने में है।
जी। जी। या फिर या फिर जब देखने का आप ऑडियंस का ही जब नज़रिया चेंज कर देते हैं, या फिर आप जैसे दो, ये आपकी खासियत है, ये मुझे पता है कि आप बहुत, जैसे मैंने बोला बंडल ऑफ ऑपोजिट्स, कभी किसी ने सोचा होगा कि रामचरितमानस कि यस हम जानते हैं कि एक धार्मिक इम्पोर्टेंस है, एक आ, आ, मतलब रिलीजियस जो टेक्स्ट है, जो रिलीजियस इम्पोर्टेंट है, जो आप अपनी परदादी से काफ़ी जुड़े रहे हैं, उनसे सीखा है, उनसे सुना है, उसे अपनी ज़िंदगी में आपने आ, उतारा है।
बिल्कुल। हाँ।
बट ये 20 साल से एक बहुत ही सीनियर पोजीशन है कॉरपोरेट में। इन्होंने रामचरितमानस और कॉरपोरेट का जो एक खूबसूरत मिश्रण बनाकर एक किताब लिखी है, I think ये काफ़ी काफ़ी सराही गई है, काफ़ी इस पर चर्चा की गई है, काफ़ी इस पर डिस्कशन हुआ है। तो ये ये जो आप बात कर रहे थे अभी कि कुछ हम नया नहीं बता सकते, मुझे लगता है कि आपने ये एक कोशिश करी है जो अपने आप में एक बहुत सिग्निफिकेंट अचीवमेंट है, क्योंकि आपने कुछ नया क्रिएट किया है, लोगों को सोचने का, उस रिलीजियस टेक्स्ट को अपनी ज़िंदगी में उतारने का जो आपने पर्सपेक्टिव लोगों को दिया है, I think वो अपने आप में बहुत डिफरेंट और यूनिक है।
हाँ। जी।
ये हम आपसे ज़रूर सुनना चाहेंगे।
हाँ, मैं वही कह रहा था कि कुछ नयापन जो है वो सिर्फ एक्सप्रेशन में है। मानस तो पता नहीं सैकड़ों साल हज़ारों साल पहले लिख दी गई, लेकिन मानस की उन पंक्तियों को जिस तरीके से आप आत्मसात करना चाहते हैं, जैसे आप समझना चाहते हैं, उसके कई तरीके हो सकते हैं।
जी। जी।
आप उसे धर्म की दृष्टि से समझ सकते हैं कि उसका धार्मिक महत्व क्या है।
जी।
आप उसे जीवन शैली के हिसाब से देख सकते हैं कि अगर मैं एक आम मनुष्य हूँ तो मेरे जीवन शैली में मानस आ, मुझे क्या सिखाती है।
जी। जी।
अगर मैं कॉरपोरेट में हूँ तो फिर मैं देखता हूँ कि अगर मैं कॉरपोरेट में समझना चाहूँ कि मुझे क्या करना चाहिए और मानस की पंक्तियों को पढ़ के उसकी मीनिंग मैं कॉरपोरेट में लगाना चाहूँ तो फिर हम देखते हैं कि उसके जो अर्थ हैं वो बिल्कुल बदल जाते हैं और वहाँ भी वो लगता है कि बिल्कुल इसी वजह से शायद लिखी गई होगी और वो बिल्कुल एप्ट है।
हम्म। अच्छा। अच्छा, कुछ एग्जाम्पल्स बताइए किस तरह से एक जो
तो ये जो है वो एक्सप्रेशन है। आप आप कुछ भी ले लीजिए, आप अगर कहते हैं कि लीडरशिप है, आप हर कॉरपोरेट में आपको लगता है कि एक लीडरशिप के सक्सेस के लिए फैक्टर्स क्या हो सकते हैं।
जी।
हम हमेशा कहते हैं कि अगर एक इफ़ेक्टिव लीडरशिप होना चाहिए तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके जो आपकी जो टीम है वो ब्लाइंड ट्रस्ट आप पे करे।
जी। जी।
अगर अगर उसको आपकी स्ट्रैटेजी पे ट्रस्ट नहीं है, if they don't buy in your strategy, तो फिर आपकी लीडरशिप कभी सक्सेस नहीं हो सकती, right.
अच्छा। जी।
If they just tell you, अगर वो सीधा कहते हैं कि हाँ ठीक है, आपने कहा ठीक है, आ, मैंने एक शेर लिखा था बहुत पहले, आ, आपने कहा है तो मान जाता हूँ, चलिए हामी में सर हिलाता हूँ, यानी मैं कन्विंस नहीं हूँ बट ठीक है because आप बॉस हैं, आप बॉस हो, मैं ठीक है मैं हाँ बोल देता हूँ।
वाह! Because आप बोल रहे हो तो। वाह!
तो अगर आपकी लीडरशिप वैसी है तो फिर उसके सक्सेस होने के चांसेस बहुत कम है।
जी। ट्रू।
लेकिन अगर आपकी लीडरशिप ऐसी है जैसी गोस्वामी जी ने लिखा कि जही सब भांति तुम्हार भरोसा,
अच्छा।
या गोस्वामी जी ने एक जगह लिखा कि राम भरोस ही हृदय नहीं दूजा, कोई ऑप्शन दूसरा है ही नहीं, बस वही है।
अच्छा।
आ, तो जब आप इस तरीके का कमिटमेंट दिखाते हैं, आ, आ, गीता में भी है कि सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणं व्रज, कि आप आप बाकी सारे डिविएशंस भूल जाइए, आप एक जगह ट्रस्ट करके रहिए कि हाँ ठीक है, यही रास्ता है और यही एकमात्र रास्ता है और यही सही रास्ता है।
जी। जी। जी।
आप नीति शास्त्र देखें, वहाँ कहा गया यो ध्रुवानी परित्यज्य अध्रुवानी निवेशेत ध्रुवानी तस्य नश्यन्ति अध्रुवम नष्टमेव हि, कि जो आपके पास एक निश्चित है रास्ता, अगर आप उसको छोड़ के फिर इधर उधर भटक रहे हैं, डाइवर्जेंस है आपकी लाइफ में, आप कुछ और सोच रहे हैं, तो फिर सक्सेस बहुत संदेहास्पद है, वहाँ सक्सेस नहीं मिल सकता।
जी। अच्छा।
तो लीडरशिप के लिए बहुत ज़रूरी है। तो मैं वही कहता हूँ कि आप इन चीज़ों को समझ के फिर आप लीडरशिप प्रिंसिपल्स अप्लाई करिए और आप देखेंगे कि वो वैसे लीडरशिप जहाँ पे टीम और लीडर के बीच में एक परस्पर संवाद है, परस्पर ट्रस्ट है, एक ब्लाइंड ट्रस्ट है कि हाँ आपने अगर कुछ निर्णय लिया है तो वो सही ही होगा, तो वैसी जगहों पे सफलता के जो चांसेज हैं वो ज़्यादा होते हैं।
जी।
तो ऐसे कई उदाहरण हैं जहाँ आप आ, आ, मानस को और कॉरपोरेट को मिक्स करके देख सकते हैं।
फैंटास्टिक, फैंटास्टिक। तो आपने लिखा है कॉर्पोरेट के जो लेसन्स हैं वो मानस से हम किस तरह से ले सकते हैं। I think इसमें आपने लाइफ लेसन्स के बारे में भी बात की है, उसके कुछ उदाहरण आप दे सकते हैं जो आज हमारी ऑडियंस जो है, I think हमारे पास जो आ, सब प्रकार की एज ग्रुप है, जैसे बच्चे भी देखते हैं, यंग अडल्ट्स भी देखते हैं, अडल्ट्स भी देखते हैं, तो उनकी लाइफ में किस तरह से मानस हम इम्बाइब करके आज अपना जीवन सुधार सकते हैं, गिवन कि आज जो आ, राम को लेकर अयोध्या में जो राम मंदिर की अभी स्थापना हुई है, उसे लेकर जो एक देश में जोश है, उससे हम आज अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से राम और उनकी प्रिंसिपल्स को हम अपने जीवन में उतार कर एक you know successful life lead करने की कोशिश करें।
हम्म हम्म। ये बहुत अच्छा सवाल है और राम मंदिर से मुझे एक और चीज़ याद आता है कि जब सामान्य तौर पर हम किसी मंदिर में जाते हैं तो हमारी कोई इच्छा होती है, हमारी कोई आकांक्षा होती है, हम भगवान से कुछ अपने लिए चाहते हैं, मांगते हैं।
जी। जी।
ये पहली बार मुझे दिखा कि जब लोग अयोध्या जा रहे हैं उस मंदिर में, तो लोग एक अलग उत्साह से जा रहे हैं, लोग मांगने नहीं जा रहे हैं, लोग एक हर्ष के साथ जा रहे हैं कि हम राम को देखने आए हैं।
जी।
कुछ दिन बाद हो सकता है जब ये ये उत्कंठा है वो शांत हो जाएगी, उसके बाद लोग शायद मांगना शुरू करें, लेकिन अभी जो स्थिति है उसमें गोस्वामी जी ने लिखा कि जाहि न चाहिए कबहू कछु तुमसन सहज स्नेह, कि सिर्फ आपके साथ स्नेह है, कुछ चाहिए नहीं।
जी। अरे वाओ।
और अभी जो परिस्थितियां हैं, जिस प्रेम के साथ लोग वहाँ जा रहे हैं, जो जो लोगों की आंखों में जो प्रेम दिख रहा है वो अद्भुत है।
जी। ट्रू।
और मेरे जैसे व्यक्ति के लिए जिसने अयोध्या पता नहीं, मेरी जो परदादी है वो चालीस साल अयोध्या रहीं, और उन हाँ और उनकी वजह से कई बार अयोध्या आना जाना हुआ।
अरे वाह! आपका तो दूसरा घर है फिर। वाओ!
अब अयोध्या में भी चीज़ें बदल रही हैं, ई रिक्शा आ गया है, वरना हम तो अयोध्या की गलियों में भटके हैं।
जी।
<laughs> तो उस अयोध्या को आज इस तरीके से देखना आ, वो भाव विह्वल करता है, बहुत बहुत आनंदित करता है।
जी। जी।
अब अगर मैं ये कहूँ कि आपने कहा कि आपकी जीवन यात्रा कैसी होनी चाहिए या मानस आपको क्या सिखाती है, उसमें बहुत बहुत संदर्भ हैं, एक नहीं है, एक अधिक जगहों पर मानस में ये लिखा है कि आपका जो आचार विचार है वो कैसा होना चाहिए, और फिर उन चीज़ों को आप अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करें, कॉरपोरेट में इम्प्लीमेंट करें, परिवार में इम्प्लीमेंट करें, ये आपके ऊपर है।
जी। जी। अच्छा।
जैसे उन्होंने कहा कि जिनके श्रवण समुद्र समाना, कथा तुम्हारी सुभग सरी नाना, भरही निरंतर हो ही न पूरे, तिनके ही तुम कर गृह रूढ़े। कि आप आ, हम कॉर्पोरेट में भी हमेशा कहते हैं कि आप you should be a good listener, आप आपकी श्रवण शक्ति अच्छी होनी चाहिए।
अच्छा।
और मानस में ये कहते हैं जिनके श्रवण समुद्र समाना, कि जिनके सुनने की शक्ति जो है वो समुद्र के समान हो, कथा तुम्हारी सुभग सरी नाना, और आपकी जो कहानी है वो नदियों की तरह हो, भर ही निरंतर हो ही न पूरे, कि नदी लगातार समुद्र में गिरती रहती है लेकिन समुद्र कभी भरता नहीं है, उसकी लिसनिंग स्किल्स कभी ख़त्म नहीं होती।
समुद्र के समान हो। अच्छा। वाओ!
तो अगर आप अपने जीवन में लिसनिंग स्किल्स इस कदर इम्प्रूव कर लें कि आपको बोलने की जल्दीबाजी ना हो, आप शांत रह सकें, तो फिर आपके जीवन में बहुत सुधार आ सकता है।
जी। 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 फैंटास्टिक।
ऐसे बहुत बहुत जगह हैं, बहुत उदाहरण हैं जहां आप देखें, आप मानस में राम के स्वयंवर को देखें, वो जाते हैं और बाग में मिलते हैं, दोनों एक दूसरे को देखते हैं, पार्वती जी आशीर्वाद दे देती हैं सीता को, मन जा ही राछो मिलहि सोवर, सहज सुंदर सांवरो, करुणा निधान सुजान शील स्नेह जानत रावरो।
जी। जी। अच्छा।
तो ये तो उनको पहले ही बोल दिया कि यही पति मिलेंगे, फिर भी वो जाके नहीं कहती, आतुरता नहीं है कि हाँ भाई चलिए आपने कह दिया अब ये स्वयंवर बंद कर दीजिए, इसकी आवश्यकता नहीं है, मुझे पति मिल गया।
जी।
वो लिसनिंग स्किल्स हैं, वो धैर्य है कि आप आप रुकते हैं, जो प्रोसेस है आप उसको वायलेट नहीं करते, आप आप उसको होने देते हैं।
ये आज की जो आज के समय में ये और भी ज़्यादा रेलेवेंट हो जाता है बिकॉज़ आज की जो जनरेशन है वो मूव कर रही है टुवर्ड्स इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन।
बिल्कुल
मतलब हमें सब कुछ इंस्टेंट चाहिए, चाहे वो मैगी हो, चाहे वो न्यूज़ हो, या चाहे वो आ, मतलब छोटे छोटे रील्स हो, सब कुछ आजकल छोटा छोटा होते जा रहा है बिकॉज़ लोगों में देखने का, सुनने का, टू एन एक्सटेंट पढ़ने का भी पेशेंस नहीं है।
जी,
तो ये एक बहुत ही खूबसूरत सा एग्जाम्पल दिया है प्रवीण जी ने, जो रामचरितमानस हमें सिखाता है एज अ लाइफ स्किल कि सुनना, समझना, जीवन में धैर्य रखना एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ स्किल है जो हमें सक्सेस का एक मंत्रा दे सकता है, not just in your corporate career या आपके करियर में, बट हमें हमारी जीवन जीने की जो एक लेसन देता है, ये बहुत ज़रूरी है उसमें।
बिल्कुल।
इसी बात पर सुनते रहिए पेशेंटली। हम एक छोटा सा ब्रेक लेकर बस अभी वापस आते हैं, कहीं मत जाइएगा, जुड़े रहिए हमारे साथ चमेली में। Welcome back. Doordarshan Yadagiri के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस प्रस्तुति में आज आप हमारे साथ जुड़े हैं और हम बात कर रहे हैं प्रवीण प्रणव जी से, जो एक सक्सेसफुल कॉर्पोरेट करियर आज अपने जीवन की उनका जो करियर है उससे जुड़े हैं। उसके साथ साथ साहित्य के भी ये बहुत प्रेमी हैं। रामचरितमानस की हम किस तरह से हमारे जीवन में उसे उतार कर एक सक्सेसफुल ज़िंदगी जीने का हमें तरीका बता रहे थे। हम इनसे बात कर रहे हैं इनके साहित्यिक करियर के बारे में, इनकी साहित्यिक में रुचि किस तरह से हुई और किस तरह से रामचरितमानस को एक कॉरपोरेट करियर में उतार कर उससे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं, इस बारे में हम बात कर रहे थे। अ, अब हम बात करना चाहेंगे कि आपने किस तरह से मैनेजमेंट को आपकी इस रुचि के साथ जोड़ा है। ऑफ कोर्स आप लिखते हैं, आप संस्थाओं से जुड़े हैं जहां जाकर आप विचारों का आदान प्रदान करते हैं, कविताओं कविताएं सुनते हैं, बट इसमें भी आपने अपना मैनेजमेंट स्किल you know डाल दिया है। मैनेजमेंट किस तरह से <laughs> इसमें भी एक स्ट्रक्चर दे दिया आपने। मैं बात कर रही हूँ आपकी जो इनिशिएटिव रही है आपकी और आपकी टीम की, of course it's a team effort, तो क से कविता, ये एक इनिशिएटिव था जो I think Hyderabad के जो साहित्यिक सर्कल्स था उसमें काफ़ी सराहा गया, काफ़ी इसमें लोग जुड़े रहे, काफ़ी आपको प्रशंसा मिली। तो इसके बारे में हमें बताइए कि ये क्या इनिशिएटिव था और इसकी जर्नी क्या रही।
धन्यवाद। मैं जैसे कह रहा था कि मैं इस बात पर हमेशा जोर देता हूँ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहिए।
जी।
अगर अपने कैनवास का विस्तार चाहिए तो फिर आपको दूसरों की रचनाएं पढ़नी पड़ेंगी, दूसरों के वे ऑफ थॉट को, वे ऑफ एक्सप्रेशन को समझना पड़ेगा।
ट्रू। जी।
मेरी एक समस्या जो साहित्य में थी कि मैं देख रहा था सबको यहाँ खुद का लिखा दूसरों को सुनाने की बहुत जल्दी है। लोग चाहते हैं कि नहीं बस आप मैंने जो लिखा है वो सुनिए, पढ़ने की किसी को उतनी चिंता नहीं है, लोग पढ़ना नहीं चाहते।
जी। जी।
तो यूं ही यूट्यूब पे हम लोग जब देख रहे थे तो एक चैनल पर नज़र गई और वो बहुत बार बार आ रहा था, वो हिंदी कविता थी और उस पर बहुत जो बड़े शख्सियत थे, जो सेलिब्रिटीज़ थे, मनोज बाजपेयी आके और रश्मि रथी पढ़ रहे थे और और ऐसे कुछ और लोग थे जो आके हिंदी की कविताएं पढ़ रहे थे।
जी। अच्छा। जी। अच्छा। जी।
तो उन्हें देख के लगा कि अरे वाह, ये तो कुछ बहुत अच्छी सी चीज़ है कि ये लोग कर रहे हैं।
जी।
और फिर पता लगा कि उस हिंदी कविता के पीछे जो शख्स हैं वो मनीष गुप्ता हैं और प्रतिभा कटियार हैं देहरादून से, और इन लोगों ने एक बड़ी नायाब सी चीज़ शुरू की है जिसे इन्होंने क से कविता का नाम दिया है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
और फिर अलग अलग शहरों में उसके चैप्टर्स शुरू हो रहे थे।
ओह!
तो उस समय बात हुई कि भाई हम हैदराबाद में भी इस चैप्टर की शुरुआत करें।
अरे वाह!
और जो सबसे अनोखी बात थी क से कविता की कि उसमें आपको अपनी कविताएं नहीं पढ़नी थी, स्ट्रिक्टली नहीं पढ़नी थी, Not allowed, आप अपनी रचनाएं नहीं पढ़ सकते हैं।
अच्छा, not allowed. <laughs> जी।
और फिर अलग अलग शहर में उसके अलग अलग मॉडल्स विकसित हुए।
जी।
कई शहर में हुआ कि हम किसी थीम पे करेंगे, जैसे हमने बारिश एक थीम रखा, तो जितने भी लोग आएंगे वो बारिश पे ही कविता पढ़ेंगे, लेकिन किसी और की लिखी हुई पढ़ेंगे, अपनी नहीं पढ़ेंगे।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
कई जगह पे कई और थीम लगाए गए। हमने हैदराबाद में एक आ, कहा कि हम इसको बदल के एक कवि पे रखेंगे, किसी एक कवि पे, ताकि हम उस कवि को अच्छे से समझ सकें।
अच्छा। पर इसमें आपको रिस्पॉन्स कैसा मिला फिर? मतलब हम दूसरों की कविता हाँ, ये एक रिस्क है।
ये ये एक रिस्क था, ये एक ये एक बहुत बड़ा रिस्क था। हमें भी डर था कि शायद लोग ना आए कि भाई आ, लेकिन तब हमें था कि हम हमें ऐसी ऐसी ऑडियंस मिलेगी जो शायद कविता लिखती नहीं है, लेकिन जिसकी कविताओं में रुचि है, जो पढ़ना चाहते हैं।
जी। हुँ, हुँ। रुचि है, अच्छा।
तो ये एक ऐसा टारगेट ऑडियंस था जिसको हम अभी तक कैटर नहीं कर पा रहे थे।
जी। आपका सर्कल भी फिर एक्सपैंड होगा।
बिल्कुल।
Good thought.
तो हमने वो फिर शुरुआत की और पहली ही गोष्ठी हमारी बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रही।
Oh! Very good.
आ, हमने, मुझे याद है, हमने सबसे पहली बैठक रामधारी सिंह दिनकर की थी, पर की थी और लोगों में जो उत्साह था आ, वो बहुत यूनिक था।
अच्छा। वॉव!
और मुझे लगता है कि मेरी साहित्यिक यात्रा में या जिस तरीके से मैं अब चीज़ों को पढ़ता हूँ उसमें क से कविता का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि हमने ये निर्णय लिया कि हम हर बार एक कवि पे करेंगे और उस कवि की रचनाओं को उनके एक व्यक्तित्व के साथ, उनके कृतित्व के साथ एक कहानी की तरह हम नैरेट करेंगे, ताकि लोगों को सुनने में आनंद आए कि हाँ उनकी लाइफ में क्या हुआ था और किस किस फेज पे फिर उन्होंने क्या लिखा।
अच्छा। अच्छा। अरे वाह! अच्छा।
तो एक बहुत नायाब सी चीज़ थी जो पहले कहीं नहीं हो रही थी, पूरे भारत में शायद कहीं नहीं हो रही थी।
फैंटास्टिक। अच्छा।
आ, लेकिन ये करने के लिए बहुत आवश्यक था कि फिर आप उतना कुछ पढ़ें। दिनकर जैसे शख्सियत जिन्होंने छियासठ किताबें लिखी हैं, आ, तो उसको पढ़ना मुश्किल काम था, लेकिन फिर उनकी पूरी रचनावली खरीदी गई, उसको रात दिन बैठ के पढ़ा गया, समझा गया, आ, और फिर जाके तब एक स्क्रिप्ट लिखी गई।
पढ़ें, जी। उफ़! जी। अच्छा।
तो वो उसका जो एंड रिजल्ट था वो बहुत अच्छा था, लोगों को बहुत अच्छा लगा।
वॉव! जी। जी।
आ, ये हमने बहुत सालों तक चलाया और उसके बाद फिर कुछ वजह रही कि वो नहीं चला।
जी।
आ, लेकिन तब तक लोगों को इसका चस्का इतना ज़्यादा लग गया था आ, कि फिर उसकी परिणति कुछ यूँ हुई कि यहाँ डॉक्टर अहिल्या मिश्र एक पत्रिका चलाती हैं पुष्पक, तो उन्होंने मुझे पुष्पक से जोड़ा, उसके उसका संपादक बनाया।
जी। <laughs> जी। अच्छा। जी।
और फिर मैंने पुष्पक में एक कॉलम लिखना शुरू किया, स्थायी स्तंभ शख्सियत के नाम से।
अच्छा।
और शख्सियत में भी वही था कि हम किसी एक शख्सियत को लें और उनकी लाइफ स्केच और उनकी जो राइटिंग्स हैं उसको मर्ज करें और फिर उसको एक कहानी की तरीके से नैरेट करें कि लोगों को लोगों को पढ़ने वालों को लगे कि हम एक कहानी पढ़ रहे हैं।
जी। वाह! फैंटास्टिक।
वरना एक बहुत ये ड्राई सब्जेक्ट हो जाता है कि हाँ आपने ये लिखा है, उन्होंने ये किया, उन्होंने उनकी शिक्षा दीक्षा यहाँ से हुई, तो वो पढ़ने मज़ा नहीं आता।
जी। जी।
तो वो एक नया प्रयास था जो बहुत बहुत सक्सेसफुल रहा और इसने व्यक्तिगत तौर पर मुझे बहुत मदद की ताकि मैं एक व्यवस्थित तौर पे पढ़ना सीखा मैंने।
अरे वाह!
उससे पहले मैं भी कुछ यूँ ही पढ़ रहा था, कभी किसी एक किताब को पढ़ लिया।
फैंटास्टिक। जी।
उसके बाद से आ, मैंने किसी एक लेखक को, कवि को आ, ऐसे चुन के पढ़ना शुरू किया कि उन्होंने जितना कुछ लिखा है सब कुछ खरीदा जाए और उसको फिर सिलसिलेवार तरीके से पढ़ा जाए।
अच्छा। अमेजिंग मतलब इसमें आपकी भी इतनी रुचि है एंड ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि जब आप कोई चीज़ करना चाहते हैं, एक तो उस चीज़ को एंड टू एंड पढ़ना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप जो कंटेंट प्रेजेंट करते हैं वो शायद कन्विंसिंग नहीं होता, आप उसका एक पूरा पिक्चर नहीं दे पाते।
तो बिल्कुल जी बिल्कुल हाँ।
तो इसमें आपकी भी लर्निंग होती है और, और जो श्रोता है, जो सुन रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं, जो उसे देख रहे हैं, वो भी उसे एक एंड टू एंड समझ पाते हैं और उसमें डेप्थ देख सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
उसमें फिर जो लेखक होता है, जैसे आप जो लिखते हैं शख्सियत कॉलम, जिसकी काफ़ी काफ़ी अभी प्रशंसा और सराहना हो रही है, and congratulations to you for that.
thank you.
इसमें आसान नहीं है। और ये मेरा अगला प्रश्न ये भी है कि आप मतलब कॉलम भी लिखते हैं, आप कविताएं भी लिखते हैं, आप कहानियाँ भी लिखते हैं, आप ग्रंथ भी लिखते हैं, और आप एक सीनियर डायरेक्टर हैं एक आईटी कंपनी में।
हाँ।
आपके पास 24 घंटे ही है ना दिन में, या आई थिंक राम जी की आपकी असीम कृपा है आप पर कि आपको 36 घंटे दिए हैं उन्होंने।
नहीं, ये बहुत आपने अच्छा सवाल पूछा है। एक बहुत अच्छी किताब है फाइंडिंग ट्वेंटी फिफ्थ आवर।
जी। अरे वाह।
तो ये आपको वही सिखाती है कि अगर आपने अपनी ज़िंदगी में चीज़ों को सही तरीके से प्रायोरिटाइज़ करना सीख लिया तो आप अपनी ज़िंदगी में वो पच्चीसवां घंटा भी ला सकती हैं जो एग्जिस्ट नहीं करता।
जी। कैसे? मतलब इसका कोई मंत्र है?
तो वही है इफेक्टिवनेस। नहीं, उसका मंत्र वही है कि आपको चीज़ों को व्यवस्थित तरीके से करना सीखना पड़ेगा।
जी।
आपको चीज़ों को उन प्रायोरिटी ऑर्डर में डालनी पड़ेंगी।
ट्रू।
कई चीज़ें हैं, हर बार हर मनुष्य के जीवन में कई चीज़ें होती हैं जो एक साथ चलती रहती हैं, लेकिन वो हर चीज़ एक साथ ही सबसे ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती।
जी। ट्रू।
आप कभी भी लिस्ट बनाएं तो आप वो कह सकते हैं कि हाँ, वर्तमान समय में इस घंटे में ये काम मेरे लिए सबसे ज़्यादा आवश्यक है।
ट्रू।
और यदि आप फिर बाकी चीज़ों से ध्यान हटा के उस एक चीज़ पे लग जाएं तो फिर वो हो सकता है। लेकिन
एक्चुअली यही एक मंत्रा है कि आ, हम आज हमारे पास डिस्ट्रैक्शंस के बहुत सोर्सेज हैं।
बिल्कुल बिल्कुल,
एंड uh, ये ऐसा भी है ना कि जैसे हम कह सकते हैं मानो एक एडिक्शन हो, जैसे आप फ़ोन लेके बैठ जाओ तो आप घंटों बिता सकते हो एंड उसके बाद आप जब उसमें से ये निकालने की कोशिश करते हो कि मैंने इससे सीखा क्या, I don't think हम बहुत कुछ इसमें कंस्ट्रक्टिव या प्रोडक्टिव कुछ टेक अवे लेके जा सकते हैं।
हाँ
तो इस चीज़ से अपने आप को पुल करना और इफेक्टिवली उस चीज़ को प्रायोरिटाइज करना जो उस समय में शायद हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ये बहुत डिफ़िकल्ट है।
हाँ, मुश्किल है।
हाँ।
कई बार आ, आ, मैं भी मनुष्य हूँ, मैं भी कई बार परेशान होता हूँ। ऑफिस के अपने स्ट्रेस हैं, आ, बहुत सारी चीज़ें हैं जो उस तरीके से नहीं चल रही होती जैसा आप चाहते हैं।
जी। जी।
और मैं अपनी टीम में भी हमेशा ये कहता हूँ कि आपको आपकी जो लाइफ है, जो कॉरपोरेट लाइफ है, वीकेंड में उससे कंप्लीट ब्रेक लेना चाहिए।
अच्छा।
अगर आप उस चीज़ को भूल के आप वो दो दिन वो करें जो आपकी हॉबी है, वो हॉबी आपकी कुछ भी हो सकती है, चाहे लीडरशिप हो सकती है, आप फिल्म देखना आपकी हॉबी है, फिल्म देखिए, कुछ भी कीजिए, लेकिन आप जो लगातार पाँच दिन करते हैं उससे कुछ अलग कीजिए।
जी। डिस्कनेक्ट हो जाइए।
मेरे लिए वो साहित्य है कि आप दो दिन फिर आप वो कर, करना चाहते हैं या करते हैं जिसमें आपकी रुचि है।
जी।
यही अकेला फैक्टर नहीं है जो आपको ये सब चीज़ करने के लिए प्रेरित करता है। वो कई बार फिर वही है कि एक पुश चाहिए होता है जो आपको, जब आप आलस में हो, जब आप फ़ोन पे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो और और फिर आपके पास प्रोफेसर ऋषभदेव शर्मा आपको एक वार्निंग मैसेज भेजें कि भाई ये काम इस डेट तक होना है, तो डेडलाइन दें, तो फिर आप सारा काम छोड़ के और फिर उस पर लग जाते हैं।
ट्रू। जी। जी। डेडलाइन। <laughs>
तो कई ऐसी चीज़ें हैं, कहानियाँ हैं। कहानियों से मुझे याद आता है, बहुत पहले हमारी आ, मैं एक चर्चा कर रहा था प्रोफेसर ऋषभदेव शर्मा से, और मैं उनको कंप्लेन कर रहा था कि मैं कई बार कविताएं सुनता हूँ, लोग गांव पे कविता लिखते हैं और वो पता नहीं किस गांव की बात कर रहे हैं।
अच्छा। जी।
वो उनकी कहानी कविताओं में आज भी गांव में सड़कों पर धूल उड़ रही है, वो टायर गाड़ी और बैल की बात कर रहे हैं।
अच्छा।
भाई गांव अब वो नहीं रहा। आप किस गांव, प्रेमचंद का गांव बहुत पहले बदल चुका है। आप आपने गांव नहीं देखा है, आप शहर में रख के गांव की कविता लिख रहे हैं, तो इन ये रियलिस्टिक नहीं है, ये हजम नहीं होती है। तो उन्होंने कहा तो फिर आप लिखिए।
अच्छा। <laughs>
तो और मैंने उनको कहा नहीं, मैं अब कविताएं लिख के बोर हो गया हूँ, मैं कविता नहीं लिखूंगा।
जी।
तो उन्होंने कहा कहानी लिखिए।
अरे वाह! <laughs>
तब मुझे लगा कि हाँ ठीक है, ये ये एक प्रयोग किया जा सकता है।
जी।
और फिर वहाँ से हमने जानबूझ के एक प्रयास किया, जानबूझकर ये प्रयास किया गया कि कहानियाँ लिखी जाएं जो गांव की पृष्ठभूमि पर आधारित हों, सब की सब, हंड्रेड परसेंट।
अच्छा।
और उन कहानियों का जो लेंथ है वो ज़्यादा ना हो, क्योंकि आजकल लोगों के पास समय नहीं है।
अच्छा। नहीं है।
तो ऐसी कहानियाँ लिखी जाएं जो लोग अपने फ़ोन पे या कहीं भी पाँच मिनट, पाँच से छः मिनट में वो उस कहानी को वो पढ़ लें, ख़त्म कर लें।
ओह! अच्छा।
तो वो लघु कथा से बड़ी हो और जो सामान्य तौर पर कहानियाँ लंबी लिखी जाती हैं उनसे छोटी हो।
जी, जी।
कहानियाँ ऐसी ना हो जो किसी तरह की सीख देती हों, बहुत वो मोरल प्रीचिंग ना हो।
अच्छा।
आप एक रियलिस्टिक कहानी लिखें, आ, क्योंकि ना तो शहर के सब लोग बहुत ख़राब होते हैं, ना गांव के सब लोग अच्छे होते हैं।
बहुत रियलिस्टिक एक पिक्चर आप हाँ।
तो एक एक रियलिस्टिक पिक्चर आप दें कि हाँ, गांव में आज आज के वातावरण में गांव कैसा है, ताकि उसको जो लोग पढ़ें वो समझ सकें कि गांव में भी अच्छे लोग भी हैं, बुरे लोग भी हैं, वहाँ भी राजनीति है, वहाँ भी कुछ अच्छाइयाँ बची हैं।
ओके। जी।
और तो और एक ऐसा, मैं अभी भी गांव से अपने बहुत कनेक्टेड हूँ, मैं आता जाता रहता हूँ, तो मैं उन चीज़ों को उस, उस परिप्रेक्ष्य में समझ सकता था।
जी। अच्छा।
तो वहाँ से उनकी यही, उन्हीं की ये प्रेरणा रही या उनका प्रेशर रहा, पुश रहा कि फिर वो कहानियाँ लिखी गई और उन पे काम अभी भी चल रहा है।
अरे वाह! बट जैसे आपकी अ, कविताओं की किताबें छपी हैं, आपकी कहानियों की कोई किताब अभी पाइपलाइन में है जो छपने के लिए रेडी है?
हाँ, <laughs> पाइपलाइन में कई चीज़ें हैं और फिर वही है कि वो उस, उसका इंतज़ार है कि कुछ और डेडलाइन कुछ मिले, कुछ और वार्निंग्स मिले तो जो बाकी के अधूरे काम हैं वो ख़त्म किए जाएं।
<laughs> जी। अच्छा। <laughs> जी। इसमें भी आपका टारगेट होना चाहिए। <chuckles>
हाँ, वो नहीं होता, फिर वही प्रायोरिटी आ जाती है, राइट, कि जब टारगेट है, सब चीज़ों के अपने टारगेट होते हैं, लेकिन जब आपकी प्रायोरिटी में उस टारगेट से ऊपर कुछ और आ जाता है तो फिर वो चीज़ें पीछे चली जाती हैं।
जी। जी। हाँ।
आपको लगता है कि हाँ, ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, अगर आज के बजाय कल भी हुआ, किताब नहीं छपी तो क्या हुआ।
जी।
ये ये एक अच्छी बात भी है।
हम जैसे लोग वंचित रह जाते हैं पढ़ने से जो
हाँ, लेकिन मुझे लगता है कि कई बार ये जो आजकल छपने की बीमारी है, ये लालच अगर ना लगे तो बेहतर है, क्योंकि कई बार इस प्रयास में भी आ, कई चीज़ें ऐसी लिख दी जाती हैं या जल्दीबाजी में लिख दी जाती हैं जो उतनी अच्छी नहीं होती हैं, आप समय नहीं देते।
जी।
तो मुझे लगता है कि ये अच्छा है, चीज़ें धीरे धीरे पक रही हैं, कभी तो आएंगी, कोई जल्दी नहीं।
<laughs> वेरी नाइस पर हम कुछ सुनना चाहेंगे आपकी आपकी कोई कविता या आप आप ज जैसे मैं पूछ रही थी कि आपके दिल के जो बहुत करीब है।
आप <laughs> नहीं, आपने एक अच्छी बात कही थी तो मैं वहाँ से आपको कुछ सुनाता हूँ कि जैसे आप कॉरपोरेट और poetry दोनों को मिक्स करते हैं तो फिर आपके चीज़ों को समझने का जो एक नज़रिया है वो बदल जाता है।
जी। जी। जी।
कॉरपोरेट में हम हर चीज़ के पीछे एक प्रोसेस हमारा होता है कि आप आप किसी भी काम की पहले प्लानिंग करते हैं, फिर उसका एक प्रोसेस बनाते हैं, स्ट्रैटेजी बनाते हैं, फिर उसकी एग्जीक्यूशन होती है, फिर आप उसके रिजल्ट मेजर करते हैं, एक तरीका होता है।
जी। जी। जी।
तो मैंने बहुत पहले, मैंने खलिश के समय पे मुझे एक थॉट आया था आ, कि मोहब्बत के भी ऐसी अलग अलग फेजेज होते हैं। आप आप ऐसा नहीं होता कि सीधा एक दिन में होता है।
अच्छा।
और तब मैंने एक कुछ पंक्तियाँ लिखी थी कि जो सबसे पहला फेज होता है कि जब आपको लगता है कि आप प्यार में हैं, और तब मैंने लिखा था कि शाम हुई, दिल की झिर्री जरा खोली ही थी कि तेज हवा का झोंका आया, बेला की भीनी खुशबू और तुम्हारी याद भी।
ओके। अच्छा। वॉव!
शाम हुई दिल की झिर्री जरा खोली ही थी कि तेज़ हवा का झोंका आया, बेला की भीनी खुशबू और तुम्हारी याद भी। वो एक पल की मोहब्बत थी जब तुमने झुकाई थी पलकें मुझको देखकर। उस एक पल में मैं हूँ अब तक ठहरा हुआ, हो रहा हूँ आबाद भी बर्बाद भी।
वाह!
वो दुपट्टा तेरा जो लहरा गया था एक बार मेरी आँखों पर, सब भले लगते हैं उस दिन से मुझको, बुलबुल भी सयाद भी।
<laughs>
और ये सारा कुछ चलता रहता है। और फिर मुझे लगता है कि इसका एक इसका एक दूसरा फेज आता है जब आपको लगता है कि ठीक है ये तो हमारी फीलिंग है, बट ये वन वे ट्रैफिक है, उधर से भी कुछ है।
ब्यूटीफुल। अच्छा। <laughs>
और तब आप पूछते हैं हम सफ़र है कि नहीं बता तो दे,
ओह my
हम सफ़र है कि नहीं बता तो दे, गर बेवफा नहीं वफा तो दे।
वाओ!
और न रो उन रुसवाइयों को जो तूने मुझको हैं दिए, न रो उन रुसवाइयों को जो तूने मुझको हैं दिए, मैं फिर लौट आऊँगा मुझे सदा तो दे। और मैं एतबार कर लूँगा हर बार बेशक तेरा, बेदिली की वजह मगर जुदा जुदा तो दे। और कहाँ ख्वाहिश मुझे है शोख कलियों की, कहाँ ख्वाहिश मुझे है शोख कलियों की, गुलमोहर तेरे साये में हूँ हवा तो दे।
वाह! ब्यूटीफुल।
और उसके बाद एक स्टैंडर्ड सा जवाब जो कई बार हम सबको सुनने को मिलता है आ, कि मैंने तुम्हें उस नज़र से देखा ही नहीं।
देखा ही नहीं।
और तब <laughs> मैं हमेशा कहता हूँ कि वो एक दौर आता है जब आदमी शायर बनता है और तब आप लिखते हैं कि अब किसी से दिल का लगाना माना बेहद मुश्किल है, इस दिल से तेरी याद भुलाना माना बेहद मुश्किल है।
<laughs> <laughs>
दुनिया को तो वजह दर्द की चाहे कुछ भी बतला दो, दुनिया को तो वजह दर्द की चाहे कुछ भी बतला दो, पर अपने दिल को समझाना माना बेहद मुश्किल है।
जी। बहुत मुश्किल। ट्रू।
चांद सितारे शबनमी रातें सबके सब बेकार हुए, चांद सितारे शबनमी रातें सबके सब बेकार हुए, इन सबसे दिल को भरमाना माना बेहद मुश्किल है।
उफ़!
और एक लास्ट फेज आता है जब आप दुनिया को कहते हैं कि I have moved on, लेकिन अंदर आप कभी मूव ऑन होते नहीं हैं।
ब्यूटीफुल। अच्छा। अंदर से हाँ।
आप, आपके दिल में वो कसक जो है, वो खलिश जो है, वो हमेशा रहती है।
वेरी ट्रू। जी।
और तब ये मैंने कुछ चंद, चंद पंक्तियाँ लिखी थी, जिसकी पहली पंक्ति वो है जो आप दूसरों को कहना चाहते हैं, दूसरी पंक्ति है जो आपके खुद के लिए है।
जी।
और तब मैंने लिखा था कि मैं चाहता हूँ तू खुश रहे मुस्कुराती रहे सदा, मैं चाहता हूँ तू खुश रहे मुस्कुराती रहे सदा, मैं चाहता हूँ मैं तुम्हें याद भी आता रहूँ।
Wow!
ये मेरी अपनी फीलिंग है।
Oh my गॉड! <laughs>
मैं चाहता हूँ तू याद रखे बस आने वाले कल को, मैं चाहता हूँ कुछ पुराने लम्हों से तू कभी आज़ाद न हो।
जी।
उफ,
मैं चाहता हूँ तुम्हें प्यार मिले बेशुमार, मैं चाहता हूँ मुझे खोने का दर्द ताउम्र रहे तुझे।
my God,
मैं चाहता हूँ खुश होना कि तू खुश है आखिर, मैं चाहता हूँ खुश होना कि तू खुश है आखिर। मैं चाहता हूँ तू मायूस हो कि मैं बहुत तन्हा हूँ अब। मैं चाहता हूँ समझ पाऊँ कि आखिर चाहता हूँ क्या, मैं चाहता हूँ समझ पाऊँ कि आखिर चाहता हूँ क्या। देख कितनी उलझ गई है ज़िंदगी तेरे बिन, देख ज़िंदगी कितनी उलझ गई है तेरे बिन।
my God, it's so deep.
तो <laughs>
जैसे मैंने बोला कि इतने कॉन्फ्लिक्टिंग थॉट्स के साथ ये जो लिखा है, my it's it's truly amazing,
हाँ, तो तो ये वही मैं कह रहा था कि ये जो शुरुआती दौर की कविताएं हैं, खलिश की हैं कि ठीक है आप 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 मोहब्बत में होते हैं और फिर चीज़ें बदल जाती हैं, आप आप उससे आगे बढ़ते हैं।
beautiful. जी
और फिर जो आपकी कैनवस की जो मैं बात कर रहा था कि जब कैनवस आपका बड़ा होता है तो फिर उसमें आ, कई चीज़ें सामने आ जाती हैं।
जी जी।
और तब मैंने लिखा कि पल में तोला पल में माशा छोड़ो भी, पल में तोला पल में माशा छोड़ो भी, कब तक चले यही तमाशा छोड़ो भी। करम गए रसातल ज्यों ज्यों साहब के, ख्याति उनकी चढ़ी आकाशा छोड़ो भी। और चप्पल घिसी देहरी तुमरी आते जाते, चप्पल घिसी देहरी तुमरी आते जाते, दोगे कितनी और दिलासा छोड़ो भी।
अच्छा, वाह,
टॉमी बेचारे के मुंह में हड्डी चुभी तुम्हारी,
अच्छा,
टॉमी बेचारे के मुंह में हड्डी चुभी तुम्हारी, तुम्हें हुआ क्या दर्द जरा सा छोड़ो भी।
वाह,
और ये हमारी जो शिक्षा व्यवस्था है उस पर लिखा कि कितनों पढ़ लो बहुत कठिन है मुनिया, कितनों पढ़ लो बहुत कठिन है मुनिया, ना बन पई हो कभी नताशा छोड़ो भी। ये गांव और शहर के बीच जो शिक्षा का फासला है, आ, तो उसकी और आजकल की जो व्यवस्था है जहां हम निराशा में जाते जा रहे हैं, उस पर लिखा कि गांधी बाबा के बानर भी उकता गए,
जी, अच्छा। <laughs>
गांधी बाबा के बानर भी उकता गए, तुम्हारी बची है अब भी आशा छोड़ो भी।
जी, वाह,
और तबीयत से पत्थर फेंका, दुष्यंत ने कहा था ना कि आसमां में सुराख क्यों नहीं हो सकता, एक तब एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो।
हाँ,
तो हमने लिखा कि तबीयत से पत्थर फेंका, जाने गिरा कहाँ, <laughs> तबीयत से पत्थर फेंका, जाने गिरा कहाँ, चार कदम तक घना कुहासा छोड़ो भी। और आखिर में लिखा कि हमको अब गिरगिट के सारे रंग पता हैं, हमको अब गिरगिट के सारे रंग पता हैं, होने को है उम्र पचासा छोड़ो भी।
my God,
तो ये जो जो आपके थॉट्स हैं, जो समावेशी चीज़ें हो जाती हैं जब आप दुनिया को देखते हैं, समाज को देखते हैं, तो फिर आपकी राइटिंग्स भी वैसी बदलती रहती हैं।
beautiful, हाँ, ट्रू। ये आपकी लाइफ की एक्सपीरियंस का जो एक सारांश है, ये जो एक सार है, ये जो एक रस आपने निकाला है, हाँ, तो मतलब बहुत आपकी कविताओं में आपकी वो जर्नी दिख रही है, कहीं वो प्यार है बट प्यार में मायूसी है, वो जो ग्रोथ है as a person, as a शायर, तो वो अ, आपकी आपकी कविताओं में आपकी शायरी, आप अ, शायरी भी करते हैं, तो कोई हास्य, कोई फ़नी सा ऐस, ऐसे आपके पास अगर कुछ है मूड को लाइटन अप करने के लिए।
जी बिल्कुल, वो चीज़ें बदल जाती हैं बिल्कुल। जी जी ji. बिल्कुल। जी।
<laughs> मुझे एक अच्छा।
नहीं, हास्य मैं लिखता ही बहुत कम हूँ, हास्य नहीं लिखता, वो हास्य मुझसे वो फिर सटायर में बदल जाता है।
अच्छा।
अ, तो बहुत मुश्किल है।
पर आप अपनी टीम के साथ भी अगर सपोज़ आपकी टीम कहीं स्टक है, कहीं जैसे आपके मीटिंग्स चल रही है, कोई बहुत सीरियस सा ऐसा सिचुएशन है, कहीं आपकी टीम अटकी हुई है, कोई रिक्वायरमेंट शायद आ नहीं रही या कहीं कोई टेक्निकल डिफ़िकल्टी की वजह से आप अटके हुए हैं, कभी ऐसा हुआ है कि आपने अपनी टीम को मोटिवेट करने के लिए वहीं के वहीं शायरी बनाकर सुना दी?
आ, नहीं नहीं, ये बहुत <laughs> रिस्की हो सकता है। <laughs> तो कई बार आप चीज़ों को आ, इतना ज़्यादा मिक्स ना करें जहाँ आ, कुछ चीज़ें अलग रहें तो बेहतर है कि आप आ, पानी और तेल रहें कि ठीक है वो साथ एग्जिस्ट करें लेकिन एक दूसरे में घुल मिल ना जाएं, वरना फिर उसके अलग खतरे हैं।
जी। जी। जी, जी, जी।
आ, तो जो कॉरपोरेट कल्चर है वो ठीक है, कहीं कहीं जब आपके इवेंट्स हैं, जब उस तरह की चीज़ें हैं तो ठीक है।
जी। True, true, that's a that's a good advice. ये जो आप वर्क लाइफ बैलेंस की बात कर रहे थे, आप जैसे हम वापस आते हैं उस टॉपिक पर, आप बात कर रहे थे कि आप अपनी टीम को मोटिवेट करते हैं कि कहीं ना कहीं उन्हें इस कॉर्पोरेट की जो पाँच दिन की मेहनत है, जो जो काम करते हैं, उससे डिस्कनेक्ट होकर अपनी जो इस हॉबी है, पैशन है, चाहे वो कुछ भी हो, उस चीज़ से जुड़ने की जो एक कोशिश करती रहनी चाहिए। तो इसके बारे में बताइए कि किस ये हम अपनी ऑडियंस को एज अ मैसेज देना चाहते हैं कि आपकी लाइफ में भी एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है कि इतनी सीनियर पोजीशन में होने के बावजूद भी आप अपनी हॉबी के लिए, अपने पैशन के लिए आप टाइम निकाल लेते हैं। तो इससे हम क्या सीख सकते हैं, ये हमारी ऑडियंस को एक मैसेज दीजिए।
देखिए, एक ये आपके खुद के लिए भी बहुत आवश्यक है। मुझे आ, कई बार ऐसा होता है कि जब काम ऑफिस का प्रेशर ज़्यादा है या कई काम हैं जो करने हैं, और अगर मैं वीकेंड में भी उस काम को कंटिन्यू करता हूँ और अगर आप सोमवार को वापस दफ्तर जाते हैं तो जो आपकी इफ़िशियंसी है वो उतनी नहीं रहती, क्योंकि आपके दिमाग में वो पिछले सप्ताह से वो अभी तक कंटिन्यू हो गया, बीच में आपने ब्रेक नहीं लिया, आप आप लगातार उसी काम में हैं, आपका दिमाग लगातार वही सोच रहा है जो आप पिछले हफ्ते से कर रहे थे।
जी। जी। हम्म, ब्रेक नहीं लिया। ट्रू, ट्रू।
तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि चाहे वर्क प्रेशर कितना भी हो, आप बीच का ये जो समय है जो आपको मिला है दो दिन, आ, इस दो दिन को आप कंप्लीटली डिस्कनेक्ट करें, आप कुछ वो करें जो आप नहीं कर रहे हैं, कुछ अलग करें।
जी,
ये कई बार हम पढ़ाई में भी कहते हैं, बच्चों को भी हम कहते हैं कि भाई आप अगर बहुत देर से पढ़ रहे हैं तो आप थोड़ा ब्रेक लीजिए, आप आप घूम, क्यों कहते हैं आप आप उसको डिस्कनेक्ट करना चाहते हैं, वो जो थॉट प्रोसेस है आप उसको तोड़ना चाहते हैं, आप जो मोनोटोनी है उसको ख़त्म करना चाहते हैं।
ब्रेक ले लो। ट्रू, ट्रू। जी।
तो अगर मैंने हमेशा देखा है कि जिस सप्ताहांत में, जिस वीकेंड में अगर मैं कुछ और करूँ और फिर मैं वापस मंडे जाऊँ तो मेरे आइडियाज़ क्रिएटिव रहते हैं, मैं कुछ अलग तरीके से चीज़ों को सोच सकता हूँ।
अच्छा। अच्छा।
मुझे एक और किताब याद आती है आ, जो मैंने बहुत पहले पढ़ी थी, बोनसाई मैनेजर्स।
अच्छा।
और उसमें एक चीज़ जो मेरे दिमाग में अटक गई जो मैंने पढ़ी थी कि उसमें एक बहुत अच्छी लाइन लिखी है that middle management is paid for their analytical skills, senior management is paid for their intuition. और ये जो इंट्यूशन है uh, ये ऐसे नहीं आती, उसके भी कई सारी किताबें हैं, ब्लिंक है, इमोशनल इंटेलिजेंस है, बहुत सारी किताबें हैं जो आपको बार बार ये चीज़ समझाती हैं कि जो इंट्यूशन है वो नेचुरल नहीं है, उनको भी इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है और वो तभी काम करती हैं जब आप एक ब्रेक लें।
वेरी ट्रू।
बहुत सारे लीडर्स को आपने देखा होगा कि वो हिमालय चले जाते हैं, वो पहाड़ों में जाते हैं, घूमने चले जाते हैं, वो ब्रेक लेते हैं।
जी, जी।
वो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि वो एक एक ब्रेक ज़रूरी है जहाँ पे आप कम्प्लीटली अपने आप को डिस्कनेक्ट कर सकें, आइसोलेट कर सकें, और फिर जब वापस आके आप कुछ काम करते हैं तो वो चाहे साहित्य हो, आप कुछ लिख रहे हो या कुछ भी कर रहे हो, फिर उसके जो परिणाम होते हैं वो आवश्यकता से ज़्यादा आपको बेहतर मिलेंगे। अगर आप लगातार उसी में लगे रहे, डूबे रहे, तो फिर वो जो परिणाम है वो फिर उतने अच्छे नहीं होते।
जी। आई थिंक ये बहुत आपकी लाइफ से, आपसे बात करके आई थिंक ये बहुत ही हमें एक अच्छा मैसेज मिला है, एक बहुत ही खूबसूरत सा उदाहरण हमारे ऑडियंस के लिए जो आज देख रही है ये कार्यक्रम। आई थिंक ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हम प्रवीण प्रणव जी से बात कर रहे थे उनकी जर्नी के बारे में, जो शुरुआत हुई उनकी रूट्स से, जो उनके परिवार में एक माहौल था पढ़ने का, म्यूज़िक का, साहित्य का, यही चीज़ उन्होंने नर्चर करी, इस चीज़ को आगे लेकर गए और आज एक फॉर्मल स्ट्रक्चर जो दिया है उन्होंने अपने साहित्य की इस रुचि को, उन्होंने अपना काम नहीं छोड़ा, अपना करियर बनाया, काफ़ी सक्सेसफुल वो अपने करियर में भी रहे, पर उनकी जो रुचि रही, उनका जो पैशन रहा, उनकी ये जो हॉबी थी पढ़ने की, हर चीज़ से जुड़ने की, हर चीज़ को डेप्थ में जानने की, वो इन्हें आज इस लेवल पर लेकर गई है कि अपने प्रोफेशन को और अपने पैशन को वो बहुत ही खूबसूरत तरीके से बैलेंस कर पा रहे हैं। ये हमारी ऑडियंस जो आज देख रही है ये चमेली कार्यक्रम हमारे साथ, इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करिए, इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए कि कितना ज़रूरी है अपने आप से जुड़े रहना, कितना ज़रूरी है कि आप पढ़ें और कोई भी चीज़ पढ़ें उसे डेप्थ में समझने की कोशिश करिए। रीडिंग की हैबिट कभी मत छोड़िएगा, अपने पैशन से हमेशा जुड़िए, अपने काम से कहीं ना कहीं डिस्कनेक्ट करके रिजुविनेट करके वापस आइए, ताकि आप अपने करियर में, अपने काम में एक नेक्स्ट लेवल की क्रिएटिविटी और इंट्यूशन को बना कर रखें। आपकी हर बात से आज हमें कुछ ना कुछ टेक अवे मिला है। आ, हमारा बहुत बेनिफिट हुआ है।
बहुत धन्यवाद।
आपने साहित्य की किताबें नहीं, आपने सेल्फ हेल्प की भी इतनी सारी किताबों के बारे में बताया, which shows कि आपकी जो बेसिक फंडामेंटल you know जो हॉबी है पढ़ने की, it is not restricted just to साहित्य या ये, आपको जहाँ से नॉलेज मिले आप उसे लेने की कोशिश करते हैं।
हाँ।
तो जो समुद्र की आप बात कर रहे थे वो सुनने की नहीं, शायद वो कहीं ना कहीं अब्जॉर्ब करने की भी जो क्षमता है उसके बारे में भी आप ने बहुत खूबसूरती से आज हमें और हमारी ऑडियंस को बताया।
जी। बिल्कुल।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आप दूरदर्शन यादगिरी के स्टूडियो में आए, चमेली के इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़े और हमारी ऑडियंस को इतनी खूबसूरत बातें बताई।
बहुत धन्यवाद।
रामचरितमानस को अंडरस्टैंड करने का एक कॉर्पोरेट पर्सपेक्टिव भी जो आपने बताया, आई थिंक ये हमने ना सुना है ना देखा है। <laughs> तो हम ज़रूर चाहेंगे कि हमारी ऑडियंस ये पढ़े, इस चीज़ को अंडरस्टैंड करे और इसे इम्बाइब करने की पूरी पूरी कोशिश करे। Thank you Praveen Pranav ji, thank you.
धन्यवाद, धन्यवाद आपके।
Thank you कि आज आपने चमेली प्रोग्राम देखा। प्रवीण प्रणव जी से आज हम बहुत बहुत मज़ेदार बातें कर रहे थे। उनकी जीवन और उनकी लाइफ की इस जर्नी से आज हमने बहुत कुछ सीखा। I am sure आपने भी सुनकर, देखकर, समझकर इसे अपनी जीवन में उतार कर एक सक्सेसफुल और खुश जीवन जीने की कोशिश करेंगे। दूरदर्शन यादगिरी पे चमेली के साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं पूनम गोलेछा आज आपसे विदा लेती हूँ।